अस्सलाम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको YouTube channel English Literature पर welcome कहती हूँ। आज जो टॉपिक इस लेक्चर के अंदर हम कवर करने जा रहे हैं that is postcolonial feminism, another important topic. एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक है जो कि फेमिनिज्म के रिस्पॉन्स में हमारे पास सामने आया। क्यों? क्योंकि जो फेमिनिज्म था उसका मेन कंसर्न वेस्टर्न विमेन के साथ था, वाइट विमेन, वाइट फीमेल। मतलब इनका ज़्यादा लिंक जो था वो ईस्टर्न कंट्रीज़ के साथ या फिर नॉन वाइट के साथ नहीं था। तो उसके रिस्पॉन्स में हमारे पास postcolonial feminism आया। कब आया? नाइनटीन एटीज़ में। तो पहले हम इस टॉपिक को डिस्कस करने से दो कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे कि पोस्ट कॉलोनियलिज्म क्या है, फेमिनिज्म क्या है, then हम बात करेंगे postcolonial feminism के ऊपर। तो शुरू करते हैं लेक्चर को। What is post colonialism? वो टाइम पीरियड जो कि कॉलोनियलिज्म के बाद शुरू हुआ उसको हम कहते हैं पोस्ट कॉलोनियलिज्म। वर्ड पोस्ट का मतलब है आफ्टर, ठीक है, जो किसी चीज़ के बाद आए। कॉलोनियलिज्म क्या है? कॉलोनियलिज्म उस टाइम पीरियड को कहते हैं जब कोई आकर आपके ऊपर अपनी हुकूमत कायम करके बैठ जाए। फॉर एग्जांपल, अगर आप सब कॉन्टिनेंट का टाइम पीरियड याद करें, उस टाइम में क्या हुआ? सब कॉन्टिनेंट में हिंदू भी थे, मुस्लिम भी थे, सिख भी थे, मतलब सारे लोग इकट्ठे रह रहे थे बरसगीर में। वहाँ पे कौन आया? अंग्रेज़ आ गया। अंग्रेज़ ने क्या किया? आके अपनी कॉलोनीज बना ली, हुकूमत कायम कर ली, ठीक है। तो वो टाइम पीरियड जिस टाइम पे अंग्रेज़ों ने आके सब कॉन्टिनेंट के ऊपर अपनी रूलरशिप का, कायम कर ली, उस टाइम पीरियड को कहते हैं कॉलोनियलिज्म, ठीक है। अब वो कब तक वहाँ टिकते? एक दिन तो जाना था ना। तो क्या हुआ? कुछ टाइम गुजरा, अंग्रेज़ चले गए वापस अपने घर। फिर क्या हुआ कि जब अंग्रेज़ वापस चले गए अपने घर तो उसके बाद जो टाइम शुरू हुआ वो कौन सा हुआ? आफ्टर कॉलोनियलिज्म या फिर पोस्ट कॉलोनियलिज्म। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया आपका कि what is colonialism? ये मैंने सिर्फ एग्जांपल दी है अंग्रेज़ों की, कोई भी हो सकता है, कोई भी जाकर कहीं भी जाकर किसी भी कंट्री के अंदर अपनी रूलरशिप कायम कर सकता है, लेकिन मैंने एग्जांपल दे के समझाया है क्योंकि ये एक वाइड एग्जांपल है, बहुत बड़ी एग्जांपल है। तो कॉलोनियलिज्म वो टाइम पीरियड हुआ जब कोई आके अपनी कॉलोनीज बना के किसी कंट्री के अंदर रह रहा है, ठीक है, अपनी पावर कायम करके। और उनके बाद, उनके जाने के बाद जो टाइम शुरू हुआ that is after colonialism या फिर पोस्ट कॉलोनियलिज्म। तो पोस्ट कॉलोनियलिज्म कौन सा टाइम पीरियड हुआ कि वो टाइम पीरियड जो कि कॉलोनियलिज्म के बाद शुरू होता है। इसके अंदर हम स्टडी क्या करते हैं, ये कैसी प्रैक्टिस है? इसके अंदर हम देखते हैं कि जो कॉलोनियलिज्म था उसका क्या इम्पैक्ट हुआ लोगों के ऊपर, उसका क्या इम्पैक्ट हुआ कल्चर के ऊपर। मतलब।
फॉर एग्जाम्पल दोबारा सब कॉन्टिनेंट चलते हैं, वहाँ पे क्या हुआ, अंग्रेज़ आए, आने के बाद चले गए, तो उनके जाने के बाद क्या होगा, कोई ना कोई तो असर हुआ होगा ना लोगों के ऊपर। तो वो असर क्या हुआ है, उस असर को स्टडी करना, ठीक है, उस इम्पैक्ट को स्टडी करना। उसका इम्पैक्ट कल्चर पे भी हुआ, ठीक है, हमारे कल्चर पे भी उसका इम्पैक्ट है। कैसे? लैंग्वेज उर्दू है, लेकिन हम बोल क्या रहे हैं, इंग्लिश बोल रहे हैं। हमारे वर्ड्स कैसे हैं, इवन कि हमारी उर्दू भी प्योर नहीं है, हमारी उर्दू के अंदर भी हम इंग्लिश के वर्ड्स यूज़ करते हैं। अगर हम Hindi बोल रहे हैं तो उसमें भी हम लोग इंग्लिश के वर्ड्स यूज़ करते हैं, इवन कि पंजाबी में भी हमने वर्ड्स यूज़ किए हुए हैं, ऐड किए हुए हैं। तो वो क्या हुआ, जो लैंग्वेज थी वो भी प्योर नहीं रही। हमारी ड्रेसिंग की बात की जाए, शलवार कमीज़ पहनना, ठीक है, लेकिन हम क्या करते हैं बीच में जीन्स भी, पैंट भी। अगर हमारे हेयर स्टाइलिंग की बात की जाए, दुपट्टा लेना, लेकिन हम लोग बाल स्ट्रेट करके ओपन भी कर रहे हैं, तो ये क्या है, ये सारे इम्पैक्ट ही तो हैं किसके, कॉलोनियलिज्म के, ठीक है। तो इसको स्टडी करना कि कॉलोनियलिज्म का क्या इम्पैक्ट होता है, उसकी स्टडी को हम कहते हैं पोस्ट कॉलोनियलिज्म। या सिंपलेस्ट वर्ड कि जब अंग्रेज़ चले गए, अंग्रेज़ के जाने के बाद कल्चर के ऊपर, सोसाइटी के ऊपर, लोगों के ऊपर क्या असरात हुए उन अंग्रेज़ों के आने के और उनके जाने के बाद, वो सब कुछ हम पोस्ट कॉलोनियलिज्म के अंदर स्टडी करते हैं। और उनमें सबसे ज़्यादा इशू जो हुआ था वो आइडेंटिटी क्राइसिस का हुआ था। डायस्पोरिक हो गए थे लोग, क्योंकि लोगों ने शिफ्टिंग करना शुरू कर दी थी। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, पार्टीशन हो गई थी। क्या हुआ था, इंडिया सेपरेट और पाकिस्तान सेपरेट हो गया। अब पाकिस्तान का टाइम पीरियड 1947 से पोस्ट कॉलोनियल टाइम पीरियड शुरू हो गया था, क्योंकि उस टाइम पाकिस्तान एक सेपरेट स्टेट था, कोई किसी की भी उसके ऊपर रूलरशिप नहीं थी। तो ये जो मेन कॉन्सेप्ट था पोस्ट कॉलोनियलिज्म आपको क्लियर हो चुका होगा। अब है फेमिनिज्म क्या है, क्योंकि हमारी थ्योरी जो हमने डिस्कस करनी है that is postcolonial feminism. तो अब फेमिनिज्म क्या है? फेमिनिज्म बेसिकली एक सोशल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिकल मूवमेंट शुरू हुई थी जिसमें विमेन की राइट के बारे में बात की जाई, की गई थी कि विमेन को उनका राइट दिया जाए, women are equal to men, ठीक है, औरतें मर्दों के बराबर हैं और इस बात को एडमिट किया जाए, औरतों को जो हकूक़ मर्दों को दिए जा रहे हैं उतने ही हकूक़ औरतों को दिए जाएं। इक्वलिटी ऑफ विमेन की बात करते थे इस थ्योरी के अंदर, लेकिन ये थ्योरी स्टार्ट करने वाली वेस्टर्न विमेन थी और इसमें मेन राइट भी उनको ही मिले थे, क्योंकि थ्री वेव्स आई थी ना, first wave, second wave, third waves. अगर हम फर्स्ट वेव की बात करें तो फर्स्ट वेव में इनको स्टार्ट करने वाली इस मूवमेंट को कौन थी, वेस्टर्न विमेन थी, जिन्होंने अपने राइट की बात की थी। और वहाँ पे एरिस्टोक्रेटिक लेडीज़ थी, मिडिल क्ला-, मिडिल क्लास की लेडीज़ थी, उनको जो कि वाइट लेडीज़ थी उनको वोट का राइट मिला था।
लेकिन ब्लैक्स को अभी तक कोई राइट नहीं मिले थे और ना उस मूवमेंट के अंदर यानी कि फर्स्ट वेव के अंदर ना तो उनके हक की कोई बात की गई थी। तो यहाँ मैं एक कॉन्सेप्ट शेयर करूँगी, ध्यान से देखिएगा। एक होते हैं कॉलोनाइज़र, ठीक है, एक होते हैं कॉलोनाइज्ड। कॉलोनाइज़र वो जिन्होंने आके हुकूमत कायम की, कॉलोनाइज्ड वो जिनके ऊपर हुकूमत कायम की गई। यानी कि सब कॉन्टिनेंट के लोग कॉलोनाइज्ड थे और जो हमारे पास वाइट पीपल आए वो कॉलोनाइज़र हो गए, क्योंकि वाइट लोगों ने ब्लैक्स के ऊपर, सब कॉन्टिनेंट के ऊपर अपनी रूलरशिप कायम की थी। अभी जो वाइट है एज अ होल है, अब इस वाइट के अंदर वाइट विमेन भी थी, वाइट मैन भी थे, और यहाँ पे जो कॉलोनाइज थे इनके अंदर ब्लैक विमेन भी थी और ब्लैक मैन भी थे। तो इन शॉर्ट जितने भी लोग थे कॉलोनाइज़र के, उन्होंने जितने भी लोग थे कॉलोनाइज्ड के, ठीक है, मतलब जितने भी लोग थे वाइट के, उन्होंने जितने भी लोग थे ब्लैक के, उनके ऊपर आकर अपनी रूलरशिप कायम कर ली थी। ठीक है, बीच में औरत भी आ रही है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप माइंड में रखिएगा कि सफ़ेद औरतों ने, वाइट औरतों ने ब्लैक औरतों को एक्सप्लॉइट किया था, मार्जिनलाइज किया था, सप्रेस किया था। ठीक है, एक तरफ वाइट औरतें मूवमेंट चला रही हैं फेमिनिज्म की, जिसमें वो औरतों के राइट के बारे में बात कर रही हैं, और दूसरी तरफ वही वाइट औरतें ब्लैक को एक्सप्लॉइट भी कर रही हैं। ठीक है, ब्लैक में ब्लैक की औरतें आ जाती हैं। तो इस फेमिनिज्म की थ्योरी के अंदर प्रॉपर बात की गई वेस्टर्न विमेन की। ठीक है, हाँ, फिर सेकंड वेव आई जिसमें सिस्टरहुड का कॉन्सेप्ट आया, लेकिन फिर भी सिस्टरहुड के कॉन्सेप्ट आने के बाद भी जो फर्दर ईस्टर्न विमेन थी या फिर ब्लैक्स थी, उनके राइट के बारे में बात नहीं की गई थी। तो इसीलिए इसके रिएक्शन में, इसके रिस्पॉन्स में एक और theory I, that is known as postcolonial feminism, जो कि नाइनटीन एटीज़ में डेवलप हुई थी। कब? नाइनटीन एटीज़ में डेवलप्ड हुई, जिसमें उन औरतों के राइट के बारे में बात की गई जो कि फॉर्मली कॉलोनाइज थी, मतलब जिन औरतों को कॉलोनाइज किया गया था और उनकी कॉलोनियलिज्म के बाद क्या रिस्पॉन्स था, क्या हालत थी, क्या कंडीशन थी, ये सब कुछ। तो इन शॉर्ट फेमिनिज्म क्या है? ये एक जनरल बॉडी है या एक मूवमेंट है लिटरेचर की, ठीक है, general body of movement and literature, जो कि विमेन राइट की इक्वलिटी टू मैन के बारे में प्रोड्यूस किया गया था। स्पेशली किसने शुरू किया था? वेस्टर्न वुमेन ने। इन्होंने स्ट्रगल की और इनकी स्ट्रगल कंटिन्यू रही अंटिल अंटिल इन्होंने अपना जो टारगेट था वो अचीव कर लिया। लेकिन ये टारगेट अचीव करने के बाद भी वो विमेन जो कि फॉर्मली कॉलोनाइज थी, जिनको ऑपरेशन का सामना करना पड़ा था वाइट्स के, उनके बारे में कोई भी राइट की, मतलब कोई भी राइट नहीं बात की गई उसके अंदर, किसी भी हक के बारे में बात नहीं की गई उनके। अब वो फॉर्मली कॉलोनाइज कंट्रीज़ के अंदर हमारे पास पाकिस्तान की विमेन आ गई, चाइना, जापान और।
मोस्टली साउथ एशिया की विमेन आ गई। तो रियलिटीज़ डिफरेंट थी। कहाँ पे डिफरेंट थी? फेमिनिज्म में और उसके बाद जो कॉलोनाइज्ड विमेन थी उनके बारे में, क्योंकि जो कॉलोनाइज्ड वुमेन थी दे वर डबली कॉलोनाइज्ड, उनको डबली कॉलोनाइज्ड किया गया था। अब ये डबली कॉलोनाइज्ड का कॉन्सेप्ट क्या है? बेसिकली इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, माइंड में रखिएगा कि एक औरत कहाँ पे है? सब कॉन्टिनेंट में है। वहाँ पे कौन आए? अंग्रेज़ आ गए। और साथ ही साथ वो जब आके ऑप्रेस कर रहे हैं, सप्रेस कर रहे हैं, सब्जुगेट कर रहे हैं वहाँ के लोगों को, तो उनमें फीमेल भी इंक्लूड है। ठीक है, मतलब फीमेल को सब्जुगेट किया जा रहा है, फीमेल को ऑप्रेस किया जा रहा है। फिर इसके बाद क्या होता है, जो उनके अपने मैन है, यानी कि जो ब्लैक मैन है, वो भी फीमेल को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। मतलब ये कि ब्लैक मैन भी फीमेल को एक्सप्लॉइट कर रहा है और वाइट मैन भी। Black man in the name of culture exploit कर रहा है अकॉर्डिंग टू दिस थियरी, और वाइट मैन आके in the name of colonialism उसको एक्सप्लॉइट कर रहा है। तो इट मीन्स कि फीमेल थी उसको दोनों तरफ से ऑप्रेशन फेस करना पड़ा। एक कहाँ से? एक ब्लैक मैन, ब्लैक फीमेल को ब्लैक मैन की तरफ से ही, और दूसरा ब्लैक फीमेल को वाइट मैन की तरफ से ही। तो इसीलिए जो फीमेल थी उनको डबली कॉलोनाइज्ड कहा गया।
तो अब जो विमेन थी, जो पोस्ट कॉलोनियल विमेन थी, वो इस कॉलोनाइजेशन से, इस एक्सप्लॉयटेशन से आज़ादी चाहती थी।
जिसके बारे में फेमिनिज्म के अंदर बात नहीं की गई थी। तो पोस्ट कॉलोनियल फेमिनिज्म बिल्कुल डिफरेंट हुई फेमिनिज्म से, क्योंकि इसमें हमारे पास जो प्रॉब्लम्स थी वो भी डिफरेंट, सिचुएशंस थी वो भी डिफरेंट। इसका एम क्या होता है? Post colonial feminist wanted that this treatment of doubly colonized should be removed. ठीक है, ये रिमूव किया जाए। तो इसका मकसद ये है to understand and undo the legacies of colonialism within feminist activism. Postcolonial feminism wants to decolonize feminist activism. कि फेमिनिज्म की जो मूवमेंट चली उसने तो बात नहीं की ना कॉलोनाइज्ड विमेन की। तो इनका मेन मकसद क्या था कि जो कॉलोनाइज्ड विमेन हैं उनमें ब्लैक्स भी आती हैं, साउथ एशियन भी आती हैं, चाइनीज़, जापानीज़ सारी आती हैं, उनके भी राइट की बात की जाए। It is different from feminism because it deals with the women who are mainly not Western but Eastern and also discusses the issues of women in post-colonial era. कि पोस्ट कॉलोनियल एरा के अंदर विमेन को क्या-क्या इश्यूज फेस करने पड़े, उनको सप्रेस किया गया, उनको सब्जुगेट किया गया, उनको रेप किया गया, उनकी चेस्टिटी को डिस्ट्रॉय किया गया। एनी हाउ जब सेपरेशन हो गई फिर उनको फोर वॉल्स के अंदर बंद कर दिया गया in the name of culture.
और जो सबसे इम्पोर्टेंट इशू था पोस्ट कॉलोनियल वुमेन का पोस्ट कॉलोनियल एरा के अंदर, दैट इज़ डबली कॉलोनाइज्ड। किसे कहते हैं मैं आपको एक्सप्लेन कर चुकी हुई हूँ। और जो पोस्ट कॉलोनियल फेमिनिस्ट थी वो चाहती थी कि जो डबली कॉलोनाइज का कॉन्सेप्ट है ये इनसे रिमूव कर दिया जाए, जबकि जो वेस्टर्न वुमेन थी वो डबली कॉलोनाइज नहीं थी। तो in short postcolonial feminism is a reaction किसके अगेंस्ट है? फेमिनिज्म के, जो कि बात करता है कॉलोनाइज्ड फेमिनिज्म की, ठीक है, कॉलोनाइज्ड विमेन की बात करता है, जिसमें साउथ एशियन विमेन भी इंक्लूड हैं, ब्लैक्स भी इंक्लूड हैं, इसके अलावा चाइनीज़ और जापानीज़ जितनी भी कॉलोनाइज्ड विमेन थी उनके राइट के बारे में बात करता है। और कुछ इंपॉर्टेंट हमारे पास फेमिनिस्ट के जो नेम हैं उसमें हमारे पास ये मैंने स्क्रीन पे आपको सारे नेम शो कर दिए, और इनमें से जो ऑड्रे लॉर्ड है ना ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एंड then चंद्रा मोहांती बहुत इंपॉर्टेंट है, इनका इंपॉर्टेंट वर्क भी मैंने साथ में लिख दिया है। सामने गायत्री चक्रवर्ती स्पिविक, इसका कैन the subaltern speak सबसे इंपॉर्टेंट वर्क है, जिसके अंदर जो स्पिविक है वो बात करती हैं फीमेल की कि फ़ीमेल को सबाल्टर्न बना के रखती है, उनकी वॉइस को वॉइसलेस करके रखती है, उनकी वॉइस नहीं सुनी जाती इन अ पोस्ट कॉलोनियल एरा, ठीक है। पोस्ट कॉलोनियल एरा के अंदर, पोस्ट कॉलोनियल वर्ल्ड के अंदर एक वुमेन की आवाज़ को दबा के रख दिया है, तो उसकी आवाज़ सुनी जानी चाहिए, उसको भी वैल्यू, उसको भी वर्थ दी जानी चाहिए। वुमेन को मार्जिनलाइज किया गया है, डबली मार्जिनलाइज किया गया हुआ है। तो स्पिविक ने अपने के अंदर सबाल्टर्न स्पीक के अंदर विमेन के लिए, विमेन राइट के लिए, उनकी वॉइस के लिए आवाज़ उठाई है। तो पोस्ट कॉलोनियल फेमिनिज्म जो है बेसिकली रेसिज्म बेस्ड भी थ्योरी है, जो यानी कि हर रेस की, हर जेंडर की बात भी करता है, जितने रेशियल इश्यूज हैं विमेन को फेस करना पड़े उसके बारे में भी बात करती है। इस तरह से ही हमारे पास बैप्सी सिधवा हैं, एक पोस्ट कॉलोनियल फेमिनिस्ट राइटर हैं, जिन्होंने आइस कैंडी मैन लिखा और उसमें दिखाया कि विमेन के साथ क्या ट्रीटमेंट किया गया इन अ कॉलोनियल एरा और इन अ पोस्ट कॉलोनियल एरा। इसी तरह से हमारे पास
एक वर्क है, वर्क है माई फ्यूडल लॉर्ड, इस तरह से टोनी मॉरिसन का बिलवेड। ये सब क्या है? ये सारे पोस्ट कॉलोनियल फेमिनिस्ट वर्क हैं जिसके अंदर फीमेल की सब्जुगेशन, ऑपरेशन दिखाया गया है और उनके राइट के बारे में बात की गई हुई है। तो यहाँ लेक्चर हमारा हुआ कंप्लीट। आई होप कि आपको पोस्ट कॉलोनियल फेमिनिज्म क्लियर हो चुका होगा, इसमें कोई भी कंफ्यूजन नहीं बाकी रही होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक भी करिएगा, कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी और कोई भी क्वेश्चन हो तो लाजमी करिएगा। आई विल रिस्पॉन्स यू इंशाअल्लाह ताला।
फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले लेक्चर के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।